टीवी की बहतरीन अदाकाराओं में शुबार, अभी नेतरी दृष्टी धामी अपने पती नीरच खेमका से कितना प्यार करती हैं इस बात से तो हम सब अच्छे से वाकिफ हैं यह अभी नेतरी अपने पती को बहुत मानती हैं और उनकी बहुत रिस्पेक्ट करती हैं पर तो अपने पती से ज्यादा मानती हैं इनके एक दोस्त इनके इतने खास और अजीज है कि ये अपने पती से ज्यादा उन्हें मानती हैं तो अगर आप भी सोच रहे हैं कि आखिर कौन है दृष्टी धामी के वह दोस्त और ऐसा क्या किया है उन्होंने इनके लिए कि ये उन्ह पर ज्यादा जोर मड़ डालिए क्योंकि आज की हमारी इस वीडियो में हम आपको दृष्टी धामी के उसी दोस्त से रूबरू कराने वाले हैं तो अगर आप भी चानना चाहते हैं उनके दोस्त के बारे में तो बने रहे हमारे साथ इस वीडियो के अंतग और साथ ही दृष उस best friend में से किसी एक को अपनी priority देने की तो ये अपने उसी दोस्त को चुनती है और इनके वह दिल अजीज दोस्त कोई और नहीं बलकि विवियन डे सेना है जी हाँ मदुबाला सीरियल में दृष्टी के साथ काम कर चुके एक्टर विवियन ही है दृष्टी के वह दोस्त जिनें ये अपने पती से ज्यादा मानती है और इसके पीछे इनकी एक बड़ी वज़ा है दरसल हुआ ये था कि मदुबाला के सेट पर जब एक बार दृष्टी धामी अपने सीन्स अच्छे से नहीं कर पा रही थी तब शो के डारेक्टर ने दृष्टी धामी को सेट पर मौजूद सभी लोगों के सामनी बहुत डाटा था और शो से भी निकालने की धमकी दी थी उस समय इनकी हालत ऐसी हो गई थी कि ये कुछ बोल नहीं पा रही थी इनकी ऐसी हालत को देखकर विव्यन डिसेना इस विवाद में खुसे और दृष्टी का सपोर्ट किया साथी डारेक्टर को भी बहुत भला बुरा सुनाया यो तो उस्वक्त सेक्ट पर कई लोग मौजूद थे पर उन सब में से विव्यन ही इनका सपोर्ट करने आये थे अपने तोस्त के दिल में इतनी केयर और इतना प्यार देखकर ग्रिष्टी के दिल में विव्यन के लिए इज़द और भी बढ़ गई थी क्योंकि ऐसा कभी किसी ने उनके लिए नहीं किया था सबके सामने इनका सपोर्ट करने वाले विव्यन ही केवल एक ऐसे व्यक्ती थे हालक ही इनके पती भी सब के सामने इनका सपोर्ट करने लगे है पर फिर भी विवियन ने इनके लिए इनके पती से पहले इनका सपोर्ट किया था इसलिए ये अपने दोस्त विवियन को अपने पती से ज्यादा मानती है और जब भी बात आती है नीरज और विवेन में से किसी एक को priority देने की तो ये विवेन को ही अपनी priority देती है तो दोस्तों आपको क्या लगता है कि दृष्टी का अपने पती से ज्यादा अपने बेस्ट फ्रेंड को मानना सही है या नहीं आप हमें अपनी राय कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं और साथ ही टीवी इंडस्ट्री से जुड़ी ऐसी मसालेदार खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले